दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे, ग्रामीण डाक सेवक के तरफ से जो नई भर्ती आई हुई है 12,828 पदों पर, इसको लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट के मन में कंफ्यूजन है पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर। उनके द्वारा लगातार पूछे जा रहे कि पोस्ट प्रेफरेंस हमें किस प्रकार चुननी है ताकि हमारा जो सिलेक्शन के चांस है वो बन पाए। क्योंकि इससे पहले आपने जाना होगा 40,000 से भी अधिक पदों पर जो इससे पहले बहाली आई थी, उसमें भी हमने एक जानकारी आपको बताया था कि कैसे आप मैक्सिमम पोस्ट प्रेफरेंस को चुनकर आप अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। उस वीडियो के माध्यम से बहुत सारे कैंडिडेट को बेनिफिट मिला था और काफ़ी अच्छा प्यार मिला था, जिसको लेकर जो नई भर्ती आई है इसमें हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर इस प्रकार आप पोस्ट प्रेफरेंस को चुनते हैं तो यकीन मानिए आपका जो 100% उम्मीद हो जाता है कि आपका किसी न किसी सर्कल में, किसी न किसी डिवीजन में आपका सिलेक्शन हो सकता है। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, पूरी डाउट कन्फ्यूजन को दूर करते हुए हम आपको बिल्कुल फ्रेश तरीके से बताएंगे कि कैसे इसके लिए आपको अप्लाई करनी है। पोस्ट प्रेफरेंस खासकर हम आपको बताएंगे कि कैसे चुनना है। साथ ही साथ बहुत सारे कैंडिडेट गलती करते हैं मार्क्स डालने में, 10th के मार्क्स किस प्रकार वो डाल रहा है उसकी भी हम आपको जानकारी देंगे। क्योंकि अगर आप यहाँ पर गलती करेंगे तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेन होता है, उसमें आपको जो है निकाल दिया जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं बनता है आपका कि अगर मेरिट में नाम भी आ जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देखा जाएगा कि अगर आपने गलत डाला है तो उस समय भी निकाल दिया जाएगा। तो आइए पूरी जानकारी समझना शुरू करते हैं। मैं आशा करूंगा ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। पसंद आएगा तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। इस बहाली के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने का डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जहां पर क्लिक करेंगे इस Website पे आ जाएंगे और नीचे इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिलता है ऑनलाइन अप्लाई करने का, जिस पर क्लिक करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, अप्लाई करने से पहले आपको देख लेना है कि किस सर्कल में कितनी बहाली है और उस सर्कल के लिए जो लोकल लैंग्वेज है वो आप जान रहे या नहीं जान रहे। इसके लिए नोटिफिकेशन में देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्कल वाइज पोस्ट नोटिफिकेशन, जिस पर आपको क्लिक करना है, ये आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे राज्यों में जो बहाली की संख्या है वो काफ़ी कम रखा गया है। अगर बहुत सारे कैंडिडेट के ये भी मन में कन्फ्यूजन थे कि क्या सर हम दूसरे सर्कल से अप्लाई कर सकते हैं, तो देखिए बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है एक ही सर्कल कोई आप चुन सकते हैं। जैसा अगर मान लीजिए बिहार से आते हैं, आपकी इच्छा है कि हम अन्य सर्कल से अप्लाई करें तो कर सकते हैं, लेकिन आप एक से अधिक सर्कल में अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो आपको सर्कल वाइज पहले बहाली देख लेनी है और वहाँ का यहाँ पर लोकल लैंग्वेज का जो नाम है उसका आपको खास ध्यान रखना है, वो अगर आपको आ रहा है तभी आप डालें, अन्यथा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपको चाह कर भी कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि लोकल लैंग्वेज वहाँ पर आपको इंटरव्यू लिया जाएगा तो उस समय आप निकाले जाएंगे, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो आइए अब आपको बताते हैं कि कैसे आपको फॉर्म भरना है और किस प्रकार पोस्ट का प्रेफरेंस आपको चुनना है। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेज 1 में आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, जिस वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ डिटेल भरने की आवश्यकता होगी, जिसमें आपका मोबाइल नंबर होगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर OTP जाएगा, OTP को वेरीफाई करेंगे और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी पे भी OTP जाएगा, उसको वेरीफाई करेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अपना नाम डालेंगे जो कि आपके 10th के जो सर्टिफिकेट है उसके अनुसार होगा। फादर का नाम फिल करनी है जो आपके 10th के सर्टिफिकेट के अनुसार होगा। डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी है, जिसके लिए यहाँ पर कैलेंडर मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे। कैलेंडर के माध्यम से अपना पहले ईयर और जो मंथ है और जो डेट है इसको चुनना है। ये डेट आपको जो है 10th के सर्टिफिकेट पे होती है उससे बेस पे डालें, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ये सभी जो डिटेल अभी आप डाल रहे हैं वो मिलान होता है, कहीं भी गलती करेंगे तो फिर आपका नहीं होगा। यहाँ पर आपको अपना जेंडर को बताना है, साथ ही साथ यहाँ पर बोला जाता है कि कम्युनिटी बताइए कि किस कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हैं, अपना जाति बताएंगे। उसके अलावा यहाँ पर बोला जाता है कि आपने जो 10वीं की पढ़ाई है किस सर्कल से पास आउट किया है उसकी जानकारी दीजिए। और अब यहाँ पर आपको बोला जाता है कि 10वीं आपने किस साल पास आउट किया है, वो पासिंग ईयर आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फिर आपको नीचे आना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है, एक ऑप्शन सबमिट का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार देखेंगे आपका जो फर्स्ट स्टेप है जो कि रजिस्ट्रेशन का है वो कंप्लीट होता है। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको सेकेंड स्टेप में कुछ जानकारी फिल करनी होगी। यहाँ पर सबसे पहले अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर होगा तो उसको आपको फिल करना है। अगर आप में किसी भी प्रकार के कोई दिव्यांगता है, विकलांग है तो एस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। ये डिटेल आपको डालने की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ पर लैंग्वेज पूछी जाती है जो कि 10वीं की है, जो आपने किस लैंग्वेज में पढ़ाई किया है उसकी जानकारी सेलेक्ट करेंगे और ओके वाले विकल्प पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आपने दो लैंग्वेज से पढ़ा है तो दोनों लैंग्वेज भी चुन सकते हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। इस प्रकार ये ऐड हो जाएगा। अगर एक डालना है तो एक भी आप डाल सकते हैं। फिर आपको नीचे आना है, यहाँ पर बोला जाता है कि अगर आप एम्प्लॉय है तो उसकी जानकारी यस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है जो 50 से KB आपको बताया गया है कि ये मैक्सिमम साइज होगा जो कि 200 DPI में होगा, जिसका जो डायमेंशन है आपको 200 इंटू 230 पिक्सल में मांगा गया है। इसको आपको अपलोड करना है। फिर सिग्नेचर को आपको यहाँ से अपलोड करना है और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपके सामने प्रीव्यू सेक्शन आता है जिसमें आपको पूरी जानकारी देख लेनी है। सभी जानकारी सही है तो यहाँ पर टिक करेंगे और सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। कोई डिटेल गलत है तो अभी आप कैंसिल करेंगे और डिटेल को सुधार करेंगे। इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है वो पूरा होता है। आप इसको नोट डाउन कर कर आप रख लेंगे या आपके नंबर पर भी चला जाता है। यहाँ से क्लिक here to continue वाले विकल्प जो मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको बोला जाता है कि आप किस सर्कल के लिए अप्लाई करना चाहते हो उस सर्कल को आप चुनेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन सबमिट का मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे। इस प्रकार देखेंगे आपके नंबर पर एक OTP प्राप्त हुआ होगा, उस OTP को फिल करेंगे, कैप्चा कोड को फिल करना है और नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे आपसे एड्रेस पूछा जाता है, तो देखिए एड्रेस आप जैसे भी अनुसार आप पे लागू होता है, जैसे डोर है, हाउस नंबर, अपार्टमेंट नंबर है, उसको आप बता सकते हैं इनमें से जो भी है। उसके अलावा आपकी गली कौन सी है, विलेज कौन सी है, पंचायत या मंडल या आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, पिन कोड कौन सी है वो बताएंगे। अगर आपका जो परमानेंट और ये जो कम्युनिकेशन एड्रेस है दोनों सेम है तो इस पर टिक करेंगे, ये एड्रेस फिल हो जाएगा, अन्यथा इस एड्रेस को अलग अलग भी आप फिल कर सकते हैं। देखिए आपने जो भी क्वालिफिकेशन की डिटेल डाली होगी आपको बतानी होगी जो आपने पास आउट किया है 10वीं और किस बोर्ड से पास आउट किया है, और यहाँ पर आपको बताना है कि आपका जो रिजल्ट था वो किस प्रकार था, मार्क्स में था। तो यहाँ पर अब आपको सब्जेक्ट की डिटेल डालनी होगी। यहाँ पर भी बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, उनका नंबर कुछ और होता है, यहाँ पर कुछ और डालते हैं, कोई बेनिफिट नहीं है आपको, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में इन तमाम डिटेल की जांच होती है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। जो एक्चुअल में अगर मान लीजिए आपने इंग्लिश लिया था तो इंग्लिश में आपको कितने नंबर प्राप्त हुए हैं वो आप अपने मार्कशीट को देखें, मार्कशीट पर मेंशन होगा वो आप बताएंगे, जो कि 100 में कितने हुए वो आप बताएंगे। इसी अनुसार आपकी जो इसमें से कोई सब्जेक्ट रही होगी तो उसको सेलेक्ट करेंगे। हिंदी रहा होगा तो हिंदी में आपको कितने नंबर मिले हैं उसकी जानकारी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। मैथ था तो मैथ में कितना मिला है, साइंस में, सोशल साइंस में कितना मिला वो आप बताएंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे कैंडिडेट कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट रखते हैं या इनमें से आपको कोई सब्जेक्ट नहीं मिल रहा है, वो सब्जेक्ट इसमें है तो इसको आप चुनेंगे, उसकी जानकारी देंगे। अब यहाँ पर अगर आपका CGPA में स्कोर है तो उसकी जानकारी देंगे, अगर आप पे लागू होता है तब डालना है, अन्यथा सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। अब मेन बारी आती है आपका जो प्रेफरेंस है उसका चुनने का। यहाँ पर ध्यान रखना है कि जैसे आप जो भी प्रेफरेंस चुनना चाहते हैं आपको बतानी होगी, जैसे यहाँ पर आपकी जो डिवीज़न है वो कौन सा रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको देखना होगा। जैसे एक डिवीज़न आप यहाँ से चुनते हैं तो उस डिवीज़न में कितने पोस्ट है वो आपको यहाँ पर बहाली देखने को मिलता है। यहीं पर अगर आप नहीं समझेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ही आपको परेशानी होगी। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, वैसे डिवीज़न को चुन देते हैं जो उनके आसपास होते हैं या जो उनके पास में होते हैं, वो ऐसे चुन देते हैं जिसमें आप वो देखते नहीं हैं कि कितने बहाली है, कितने यहाँ पर जो डिवीज़न है वो रखे गए हैं। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये 4 ही डिवीज़न है आपके जो सर्कल है। जैसे अगर मान लीजिए आपके जो राज्य है जिस राज्य से अप्लाई कर रहा है तो ये 4 ही आपको मौका मिल रहा है, 4 प्रेफरेंस आपको कुछ होना जाना नहीं है। आपको मैक्सिमम प्रेफरेंस वाले जो आपको डिवीजन है उसको चुनना है। जैसे यहाँ पर पहले चेक कर लीजिए, फिर सेकेंड नंबर वाले पे क्लिक करेंगे तो सेकेंड नंबर में देखेंगे आपको यहाँ पर 10 तो मौका मिल ही रहा है। फिर यहाँ पर देखिए इस सेकेंड वाले रो में भी आपको 10 मिलेगा, थर्ड वाले में भी 10 मिलेगा, इसमें भी थर्ड में 10 मिलेगा। मतलब कि आपको यहाँ पर कम से कम पोस्ट प्रेफरेंस की जो आपको ऑप्शन मिल जाएगी वो कम से कम आपको यहाँ पर 100 से भी अधिक है। यहाँ पर भी आपको ऑप्शन दी गई है, जैसे अधिकतम जो है आपको 117 जो प्रेफरेंस है डालने की मौका मिल रही है। तो आपको वैसे सर्कल को चुनना है। यही आपको बहुत बड़ी मिस्टेक स्टूडेंट करते हैं कि कम जहाँ पर जिस सर्कल में या जिस डिवीज़न में बहाली है उस डिवीज़न को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, 4 ही रहता है तो 4 से कुछ होना जाना नहीं है। जैसे यहाँ पर अगर मान लीजिए आपने 117 प्रेफरेंस को यहाँ पर डाल देते हैं तो इसमें क्या होगा कि 117 ऐसे डिवीज़न होंगे जहां पर कोई ना कोई ऐसा डिवीज़न होगा जिसमें कोई ना कोई कैंडिडेट जो है अप्लाई नहीं करेंगे, या अप्लाई भी करेंगे तो जिनका नंबर आपसे कम होगा वो अगर अप्लाई कर जाते हैं तो उस सीट पर आपकी चांस बन जाती है कि सिलेक्शन आपको मिल पाए। अगर आप सोचते होंगे कि हम इस डिवीज़न में भी अप्लाई कर देंगे फिर दूसरे डिवीज़न को भी चुनेंगे, तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि आप एक ही डिवीज़न यहाँ से चुन सकते हैं और उस डिवीज़न में जितने प्रेफरेंस होंगे उतने ही आप चुनेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको 1 2 3 4 रहता है तो ऐसे डिवीज़न को आपको इग्नोर करना है। कोशिश करें मैक्सिमम जिस डिवीज़न में अधिक पोस्ट है उस डिवीज़न में प्रेफरेंस के तौर पर डालें। यहाँ पर अब यहाँ पर बोला जाता है कि अगर आपका जॉब सिलेक्शन होता है तो इसके लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होता है, तो इसके लिए किस डिवीज़न में आप जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मिलती है। आप उसको सेलेक्ट करेंगे, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर जो भी इसका टर्म्स है उसको एक्सेप्ट करेंगे और सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। इस प्रकार देखेंगे आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर इसका जो प्रिंट है आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस समझा दिया कि कैसे आपको GDS का फॉर्म भरना है, प्रेफरेंस कैसे डालनी है, उसकी पूरी डाउट आपका क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ ही साथ आपके लिए एक वीडियो हमने बनाया है कि कैसे 60% अंक वालों का भी सिलेक्शन हो सकता है। इस वीडियो को आप देख लीजिएगा, जो वीडियो आपको यहाँ पर मिल रहा होगा, और कैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट का 100% वो गलत करते हैं उसकी पूरी सच्चाई इस वीडियो में हमने बताया है, जिसको आप ज़रूर देखिएगा, साइड में आपको मिल रहा होगा। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।